Hello guys, welcome back to my channel. This is Harsh Mishra and you are watching King Cricket. तो गाइस, आप सभी IPL auction जो कि 19 दिसंबर यानी कि कल होने वाला है उसको लेकर काफ़ी एक्साइटेड हैं। कल सभी टीमों के बीच हमें अच्छा खासा बिडिंग बार देखने को मिलने वाला है। सभी टीमें अपने कमज़ोर कड़ियों को दूर करने का पूरा प्रयास करेंगी। तो आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे IPL की one of the most loving team Chennai Super Kings की। इस वक्त CSK की टीम के पास कुल 14.60 करोड़ का पर्स है, साथ ही कुल 5 स्लॉट्स अवेलेबल हैं। हालांकि वैसे तो ये काफ़ी मजबूत टीम दिख रही है, फिर भी आज की वीडियो में हम 3 ऐसे वीक एरियाज़ की चर्चा करेंगे जहां पर ऑक्शन में CSK सुधार करना चाहिए। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। साथ ही अगर आप IPL auction को लेकर एक्साइटेड हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आने वाली क्रिकेट की ऐसी ही लेटेस्ट न्यूज़ एंड अपडेट्स आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचती रहें। तो आपका बिना टाइम वेस्ट किए let's start. तो नंबर 1 पॉइंट है स्पेशलिस्ट फॉरेन बैट्समैन। अगर हम CSK के बैटिंग डिपार्टमेंट पर नज़र डालें तो उन्होंने फॉरेन प्लेयर्स में सैम विलिंग को रिलीज कर दिया है। केवल Shane Watson, Faf du Plessis foreign players के रूप में मौजूद हैं। हालांकि इंडियन बैट्समैन काफ़ी खतरनाक प्लेयर हैं। तो ऐसे में CSK की टीम IPL auction में ऐसे फॉरेन प्लेयर्स को टारगेट करेगी जो Faf du Plessis, Shane Watson को बैक कर सकें। साथ ही इन्हें मिडिल ऑर्डर पर भी फोकस करना होगा। तो ऐसे में CSK के लिए डेविड मिलर, शॉन मार्श काफ़ी बेहतर ऑप्शन हो सकते हैं, जो कि CSK batting lineup में अच्छा खासा एक्सपीरियंस लाएंगे। इसके अलावा एन मॉर्गन भी बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं। नंबर 2 पॉइंट है बिग हिटिंग ऑलराउंडर। CSK की मौजूदा स्क्वाड में MS Dhoni, Dwayne Bravo जैसे स्पेशलिस्ट फिनिशर हैं। इनके अलावा रविंद्र जडेजा, केदार जाधव भी हैं जो डेथ ओवर्स में थोड़ा बहुत फायर वर्क कर सकते हैं। हालांकि अगर हम MS Dhoni को छोड़ दें तो बाकी बैट्समैन ने डेथ बैटिंग काफ़ी वीक रही थी। तो ऐसे में CSK को डेथ ओवर्स के लिए एक अच्छे बिग हिटिंग ऑलराउंडर की ज़रूरत है। तो CSK को IPL auction में ऑलराउंडर को टारगेट करना चाहिए जो टीम में ज़्यादा बैलेंस प्रोवाइड कर सकें। इसके लिए CSK कुछ चुनिंदा स्टार्स के ऊपर दांव खेलना चाहेगी। इस लिस्ट में James Neesham, Glenn Maxwell, Chris Morris, Sam Curran हैं। इनमें से किसी को भी CSK pick कर सकती है। नंबर 3 पॉइंट है backup pace bowlers. MS Dhoni के अंडर में दीपक चाहर एक क्वालिटी पावर प्ले बॉलर बनकर उभरे हैं। साथ ही इस साल वह लुंगी एनगिडी की कंपनी में बॉलिंग करने वाले हैं। इसके अलावा CSK ने KM Asif, Shardul Thakur को भी रिटेन किया है, लेकिन इंजरी के चलते लुंगी नगीडी पिछले पूरा सीजन नहीं खेल पाए थे और दीपक चाहर की डेथ बॉलिंग भी उतनी खास नहीं रही थी। तो ऐसे में CSK management को 2 लीड बॉलर्स को टारगेट करना चाहिए। तो ऐसे में जयदेव उनादकट जो वैरायटी से अच्छी बॉलिंग करते हैं, इनके अलावा शेल्डन कॉटरल जिनके पास अच्छी खासी विकेट टेकिंग एबिलिटी है, इन दोनों को CSK target कर सकती है। तो यही थे ऐसे 3 एरिया जहां पर CSK IPL auction में सुधार करना चाहेगी। तो यही थी आज की न्यूज़। I hope आपकी वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके अपनी राय और अपने विचार हमें ज़रूर दें। साथ ही इसे दोस्तों में शेयर करें और हमारे इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आने वाली क्रिकेट की ऐसी ही लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट्स आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचती रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।